नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पूना से। दोस्तों, आपने जो भी मेरे वीडियो देखे हैं उन सभी वीडियो में आपने देखा होगा मेरे हर एक गमले की मिट्टी हमेशा ही ऐसी भुरभुरी होती है, welldrain होती है, कभी भी उसमें हरी वाली काई जमा नहीं होती या फिर फंगस कोई भी नहीं होता। तो आज मैं इस बात का सीक्रेट बताने वाली हूँ इस वीडियो में कि हमेशा मेरे गमले की मिट्टी ऐसी भुरभुरी कैसी होती है। उससे पहले मैं बताना चाहती हूँ, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि कोई भी पोर्शन अगर स्किप हो गया तो शायद आपके ध्यान में ना आ जाए और ऐसा नहीं हो, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए। अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो बनाती हूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब सबसे पहले मैं मिट्टी कहाँ से लाती हूँ या फिर welldrain मिट्टी कैसे तैयार करती हूँ इसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, ये एक बड़ा वाला टब है और जो भी मिट्टी होती है मेरे पास, जैसे कि, अ, कोई ख़राब हुए पौधे होते हैं, खाली गमले हम करते हैं, तो उसकी जो मिट्टी होती है वो ऐसी एक जगह पे मैं जमा कर देती हूँ, या फिर आप ऐसे ही नीचे ज़मीन के ऊपर भी डाल सकते हैं। ये देखिए, ये ख़राब हुए पौधे नर्सरी से लाए हैं और उनकी भी मिट्टी मैं इसी तरह से यूज़ करती हूँ। ये जो पौधे की मिट्टी होती है नर्सरी वाले, बहुत चिकनी होती है, हाथ से भी उसे तोड़ी नहीं जाती। तो इस तरह से सभी मिट्टी एक जगह पे जमा करती हूँ और जैसे ही ये टब भर जाता है तो मैं इसे धूप में अच्छे से सुखा देती हूँ। धूप में सुखाने से मिट्टी रिचार्ज हो जाती है, उसमें जो भी बैड वाले बैक्टीरिया होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और उस मिट्टी में हम फिर से पौधे लगा सकते हैं। नर्सरी के मिट्टी हो या फिर जो Gardening की शुरुआत हम करते हैं उन दिनों में खरीद ली हुई मिट्टी हो या फिर कोई भी गमले से निकाली हुई मिट्टी हो, सभी मिट्टी को हमें धूप में सुखाना बहुत ज़रूरी होता है। तो ऐसे जो मिट्टी होती है उसे अच्छे से हमें अलग-अलग कर देना है, छोटी मतलब माहीम मिट्टी हो जाए ऐसे कर देना है और उसे हमें अच्छे से धूप में सुखा लेना है। अब मिट्टी तो चिकनी होती है तो इसमें कुछ ना कुछ मिलाना तो पड़ता ही है ताकि ये welldrain बन जाए। तो क्या मिला सकते हैं अब ये मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, मिट्टी को अच्छे बारीक टुकड़े करके या फिर छोटे-छोटे ऐसी बना के हमें धूप में सुखाना है और उसमें नीम की खली मिला के आप उसको तैयार भी कर सकते हैं। उसके साथ-साथ ये जो चीज़ें हैं वो मिला के हमेशा आप ऐसी तैयार मिट्टी रखिए ताकि जब भी हम नया पौधा लाए तो हमें तैयार मिट्टी मिल जाए। तो सबसे पहले तो हम ये कंस्ट्रक्शन में यूज़ करने वाली रेती का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंस्ट्रक्शन में जो प्लास्टर के लिए यूज़ की जाती है वो वाली बारीक रेती हमें इस्तेमाल करती है। ये समुंदर की जो रेती होती है इसे बिल्कुल हमें इस्तेमाल नहीं करना है। जो लोग समुंदर के पास रहते हैं उनके मिट्टी में तो ये मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है, तो वो लोग थोड़े से कंफ्यूज हो जाएंगे। तो हमारे यहाँ तो यही मिट्टी होती है, तो कैसे हमारे पौधों को हम इस्तेमाल करें, या फिर हमारे पौधे तो बहुत अच्छे होते हैं। तो समुंदर के पास में हवा भी वैसी होती है जो ऐसी मिट्टी होने पर भी हमारे पौधों की ग्रोथ में मदद करती है। और जैसे ही हम समुंदर की किनार पट्टी छोड़ देते हैं और आ, बाकी जगहों पर देखते हैं समुंदर को छोड़ के, तो वहाँ पे हवा वैसी नहीं होती है, गर्म हवा होती है, तो उन गर्म हवाओं में इस मिट्टी में लगने वाले पौधे ख़राब हो सकते हैं। तो आ, हमारे यहाँ पे ऐसी मिट्टी नहीं चलती है। रेगिस्तान में वगैरह ऐसी मिट्टी चलती है, वहाँ पे हवा भी वैसी होती है, वातावरण भी वैसा होता है, तो इस मिट्टी से भी काम चल जाता है। लेकिन हमारे यहाँ पर ऐसी मिट्टी हमें इस्तेमाल नहीं करनी है जिसमें समुंदर की रेत मिलाई हुई हो। आपको मिट्टी को welldrain बनाने के लिए सिर्फ कंस्ट्रक्शन में यूज़ करने वाली मिट्टी ही यूज़ करनी है। वो भी आप जो अच्छे से छानी हुई होती है जो रेत, उसी को इस्तेमाल करना है। और जो भी बड़े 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 छोटे टुकड़े में होती है उस रेत का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसी जो भी छनी हुई रेत होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके कारण मिट्टी हमारी हमेशा welldrain रहेगी। एक ही बार इसे यूज़ करना होता है। उसके बाद ये आप ईंटों का चूरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लाल वाली ईंटें होती है कंस्ट्रक्शन में यूज़ होने वाली, उन ईंटों का चूरा भी आप मिट्टी को welldran बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सीमेंट वाली जो ईंटें होती है वो वाली नहीं, लाल वाली जो ईंटें होती है उनका इस्तेमाल आपको करना है। या फिर ऐसे छोटे बड़े टुकड़े जो होते हैं उनका भी इस्तेमाल आप मिट्टी को welldran करने के लिए कर सकते हैं। जहाँ पे भी ईंटें रखी हुई होती है उसके आसपास देखिए बहुत सारा ऐसा माहिम सा चूरा हमको मिल जाएगा, तो वो आप इकट्ठा करके ला सकते हैं। पूछ के लाना या फिर वैसे ही पड़ा होता है वैसे ही लाया तो भी चलेगा। और बहुत ही कम मात्रा में इसका इस्तेमाल किया तो भी चलेगा। मिट्टी अच्छे से welldran होती है और पानी मतलब जितना चाहिए उतना ही वो होल्ड करके रख देती है। अब तीसरी चीज़ हम देखेंगे। तीसरी चीज़ है ये राइस हस्क। कोई भी जो धान होता है वो मशीन में जब निकालते हैं तो उसका ये हस्क निकलता है। अभी तो राइस मिल में या फिर जहाँ पे ईंटें बनती है उस भट्टी पे ऐसे चूरे बहुत मिलते हैं। इसके साथ साथ मैं ऑनलाइन लिंक भी आपको देती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से भी ये चूरा मंगवा सकते हैं। ये भी धीरे धीरे डिकम्पोस्ट होता रहता है, मिट्टी को welldran तो रखता ही है और डिकम्पोस्ट होके हमारे पौधों को खाद भी प्रोवाइड करता रहता है। तो इस चूरे का इस्तेमाल आप मिट्टी को welldran करने के लिए कर सकते हैं। अब इसके बाद हम यूज़ कर सकते हैं कोयला। कोयला मतलब लकड़ी का जो कोयला आता है उसका इस्तेमाल आप मिट्टी को welldran बनाने के लिए कर सकते हैं। ये जो कोयला है ये लकड़ी का होना चाहिए। ये जो रेलवे को वगैरह चलाते हैं उस वाला पत्थर चट्टा का कोयला नहीं होना चाहिए, ये लकड़ी से बना हुआ कोयला होना चाहिए। और ये भी पानी को जो एक्सेस वाटर है उसको ये सक करता रहता है और हमारे गमले में मॉइस्चर बना के रखता है। बहुत ज़्यादा पानी हो जाए तो मिट्टी welldrain होती है इससे और वो पानी निकल जाता है। जितना चाहिए उतना ही पानी इसमें होल्ड रहता है। तो कोयले का इस्तेमाल अगर आप मिट्टी को welldrain बनाने के लिए करेंगे तो ये बहुत अच्छा पर्याय है। इसके साथ आप ये ऐसे जो छोटे बड़े कंकर पत्थर आते हैं उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इनसे भी मिट्टी welldrain होती है। ये बीच में होते हैं और बाजू से मिट्टी होती है तो वहाँ से पानी निकलने के लिए जगह तैयार होती है। तो ऐसे कंकर पत्थर का भी इस्तेमाल मिट्टी को welldrain करने के लिए आप कर सकते हैं। अब इसके साथ साथ हम थर्माकोल के जो टुकड़े होते हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो भी कोई सीजनल पौधे हो उनको welldrain करने के लिए आप कोकोपीट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। परमानेंट पौधों में ज़्यादातर कोकोपीट नहीं इस्तेमाल करें, इसके वैसे बहुत ज़्यादा फ़ायदे नहीं है। लेकिन जो सीजनल plant है या फिर कुछ ही समय तक ज़िंदा रहने वाले plant है उनमें आप कोकोपीट का इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। कोकोपीट से पानी भी होल्ड होता है, मिट्टी welldrain भी रहती है और उन पौधों को जितनी चाहिए उतनी नमी उसमें होल्ड करके रख सकता है कोकोपीट। तो परमानेंट पौधों में तो आप ना करें। अगर उसके आपको डिसएडवांटेज देखने हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक डाल दूंगी, आप वहाँ से देखिएगा कि मैं कोकोपीट क्यों नहीं इस्तेमाल करती हूँ अपने पौधों के लिए। अब हम उस मुख्य सवाल की तरफ मुड़ते हैं जो है कि मेरे पौधे की मिट्टी हमेशा ऐसी मॉइस्ट और welldrain कैसी रहती है या फिर उसमें काई वगैरह क्यों नहीं रहती है। तो देखिए, मैं हमेशा हमेशा मतलब हर दसवें पंद्रहवें दिन अपने पौधे में गुड़ाई ज़रूर करती हूँ। गुड़ाई करने से मिट्टी welldrain तो रहती है, उसमें हवा का चयन भी होता है और जो भी जड़ें होती है उनको अच्छे से ऑक्सीजन मिलता है और जितना ऑक्सीजन जड़ों को मिल जाए उतनी ही हमारी जड़ें हेल्दी हो जाती है। वाइट वाली जो रूट होती है वो अच्छे से ग्रोथ करती है और जितनी हमारी जड़ें हेल्दी होती है उतना ही हमारा पौधा हेल्दी होता है। और इसीलिए मेरे पौधे की मिट्टी हमेशा ही ऐसे welldrain और ऐसी भुरभुरी होती है। तो आपको गुड़ाई ज़रूर करनी है और जब भी आप लिक्विड खाद देंगे या फिर कोई भी कंपोस्ट देंगे तो रिम से देंगे और गुड़ाई करने के बाद ही देंगे। बिना गुड़ाई किए आपको कोई भी खाद वगैरह ऐड नहीं करनी है। उससे बहुत ज़्यादा कुछ फ़ायदा तो नुकसान तो नहीं है, फ़ायदा ही होगा। मिट्टी जैसे हम गुड़ाई करेंगे तो जो भी हम खाद डाल देंगे वो जल्दी से नीचे तक जाती है और पौधे की जड़ें उसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो कैसे लगा आपको वीडियो? अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा।